Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं अलका आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा।
तहरी एक ऐसी रेसिपी होती है जो बनाने में बहुत ज़्यादा आसान और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आपने आज तक कई तरीके की तहरी बनाई होगी, सोयाबीन की बड़ियाँ भी डालकर बनाई होगी, लेकिन आज हम बनाएँगे पालक डाल करके तहरी और ये तहरी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और जब भी पालक का सीज़न रहेगा ना तो आप इसे ज़रूर बना करके खाएँगे। तो हमने ले लिया है तीन कटोरी चावल, इसे हमने पंद्रह मिनट पहले धुल कर रख दिया था। आपके घर में जितने सदस्य हो, आप जितनी भी तहरी बनाना चाहते हो उस हिसाब से चावल ले सकते हैं। और दो बड़ी आलू हमने काट कर छोटे छोटे टुकड़ों में ले लिया है, एक गाजर काट कर ले लिया है और थोड़ी सी गोभी काट कर ले लिया है। आधी कटोरी के करीब हमने हरी मटर के दाने ले लिए हैं और तीन बड़े लाल लाल से टमाटर ले लिए हैं। टमाटर की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रखें। और दो मुट्ठी के करीब हमने पालक काट कर ले लिया है और इसी के साथ हमने बहुत थोड़ा सा सोआ भी काट कर ले लिया है। पालक और सोआ ज़रूर काट करके डालें। अगर तहरी खाने का फुल मज़ा चाहते हैं तो ये थोड़ा सा सोआ और दो मुट्ठी के करीब पालक ज़रूर काट कर डालें। दो बड़ी प्याज बारीक काट कर ले लिया है, कुछ लहसुन की कलियाँ ले लिया है और बहुत थोड़ी सी अदरक कद्दूकस करके ले लिया है। प्रेशर कुकर में हमने तेल गरम कर लिया है और ये तेल हमने सरसों का लिया है। अगर आप कोई और तेल खाना पसंद करते हैं तो आप वो तेल यूज कर सकते हैं। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा और जीरा चटकने लगे तब हम इसमें डालेंगे ग्रेट की हुई अदरक, लहसुन और प्याज। इन सारी चीज़ों को हम हल्का सा सुनहरा होने तक भुनेंगे। बहुत ज़्यादा इसे लाल नहीं करना है, हल्की सी सुनहरी होनी चाहिए प्याज, बस हल्की सी सुनहरी रहती है तो ये तहरी के साथ टेस्ट इसका बहुत बढ़िया बनता है, तो इसे ज़्यादा सुनहरा ना करें। प्याज हल्की सुनहरी हो गई है, अब हम इसमें टमाटर डाल देते हैं और टमाटर के साथ हम सारे मसाले भी डालेंगे। दो चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच देगी मिर्च और एक चम्मच हमने लिया है गरम मसाला और डेढ़ चम्मच के करीब हमने लिया है धनिया पाउडर। सारे मसाले डाल देंगे और आधी पैकेट हम डालेंगे गोल्डी वाला मसाला। ये मसाला पैकेट में आता है, इसे भी आप यूज कर सकते हैं। अगर आप कोई और मसाला खाते हैं तो आप वो डाल सकते हैं। सारे मसालों को हम थोड़ी देर लो फ्लेम पर भून लेंगे और टमाटर भी सॉफ्ट हो जाएगा, मसाले भी साथ में पक जाएंगे, दोनों काम एक साथ में हो जाएगा। जैसे ही ये मसाले अच्छे से भुन जाए तब हम डालेंगे कटी हुई वेजिटेबल्स। अगर आपको और कोई वेजिटेबल्स इसमें डालना है तो आप वो भी डाल सकते हैं, या इसमें से आपको कुछ नहीं डालना है तो वो आप ना डालें। बस इन सारी सब्जियों को हम अच्छे से भूनेंगे। ये सब्जियां मसालों के साथ अच्छे से भुन जाएं तब हम इसमें पालक डालेंगे। अगर पालक पहले डाल देंगे तो पालक में पानी निकलने लगता है, तो सब्जियां अच्छे से भुनेंगी नहीं। तो सारी सब्जियों को अच्छे से भून लें, फिर इसमें पालक डालें। और ये पालक भी भुन गई है। अब हम इसमें डालेंगे चावल। चावल हमें सबसे लास्ट में डालकर सारी सब्जियों के साथ अच्छे से भून लेना है। बस सारे मसाले इसमें अच्छे से मिल जाने चाहिए तब तक ही हमें इसे भूनना है। चावल भी अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक हमें स्वादानुसार डालना है और इसे भी अच्छे से मिला देते हैं।
सारी वेजिटेबल्स, चावल सब कुछ भुन गया है। अब हम इसमें डालेंगे दो चार कलियाँ खटाई की। कभी तहरी में खटाई डालकर बनाया है? एक बार बना करके देखिए, एकदम से मज़ा आ जाएगी खा के, क्या लगती है फिर ये तहरी। मैं तो ज़रूर डालती हूँ, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है और मेरे बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद है। जब तहरी बनती है तो वो पहले खटाई ही निकाल कर खाते हैं और मैं भी अपने लिए पहले बचा <laughs> लेती हूँ, फिर सबको ये तहरी खाने को देती हूँ। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी और पानी हमें इतना डालना है कि तहरी हमारी बिल्कुल भी गीली गीली सी ना बने। ये अलग अलग से चावल के दाने रहते हैं तभी खाने में अच्छी लगती है। तो पानी हमने चावल के थोड़ी ऊपर तक डाल लिया है और उंगली डालकर ऐसे हम इसे नाप सकते हैं। बस चावल से इतना ही ऊपर होना चाहिए पानी। अभी हम ये प्रेशर कुकर का ढक्कन लगाएंगे नहीं, इसे हम ऊपर रख देते हैं और इसमें उबाल आने देते हैं। ऐसा हम इसलिए करेंगे ताकि हल्दी एक बराबर से पूरे चावल पर चढ़े और सारी चीज़ें अच्छे से मिल जाए, नहीं तो सारी चीज़ें उबल कर ऊपर आ जाती हैं और चावल नीचे रह जाता है तो सारी चीज़ें अच्छे से मिलती नहीं है, तो तहरी हमारी देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती है। तो जैसे ही इसमें उबाल आ जाएगी तब हम कुकर का ढक्कन बंद करेंगे। गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे और इसे बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि सारी चीज़ें इसमें अच्छे से मिल जाएं। सारी चीज़ें अच्छे से मिल गई हैं, इसमें उबाल भी आ गई है। अब हम ढक्कन को बंद कर देते हैं। ढक्कन लगाकर हम इसे हाई फ्लेम पर ही पकाएंगे और जैसे ही एक सीटी आएगी हम गैस को कर देंगे बंद और इसे पाँच मिनट बाद खोलेंगे, क्योंकि इसमें जो प्रेशर बना है ना उससे ही चावल पकेगा और ज़्यादा हमें इसमें सीटी लाने की ज़रूरत नहीं है, नहीं तो चावल गीला गीला सा हो जाएगा। कुकर को हम पाँच मिनट बाद खोल लेते हैं और ये देखिए चावल एकदम खिले खिले से अलग अलग से बन करके तैयार है और हल्दी भी एक बराबर सारे चावल में अच्छे से चढ़ गई है और सारी चीज़ें इसमें मिली हुई हैं, ना कोई चीज़ ऊपर आई है ना इधर उधर ना कुछ भी नहीं, सब कुछ एकदम परफेक्ट, बहुत ही बढ़िया तहरी बन करके तैयार है। और इसे हम गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे। और ये देखिए मैंने अपने लिए तो खटाई निकाल लिया है क्योंकि इसी में तो सारा मज़ा है। और अभी हमें यहाँ एक बात का ध्यान और रखना है, अभी हम सारी तहरी में एक साथ ही हरी धनिया नहीं मिलाएंगे। जब हम तहरी को सर्व करते हैं तब हम ऊपर से धनिया की पत्ती डालेंगे तो ये देखने में ज़्यादा अच्छी लगती है और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है। जब हम इसमें धनिया एक साथ मिला देते हैं तो धनिया लापता हो जाती है, तो वो दिखती भी नहीं है और देखने में अच्छा भी नहीं लगता है। तो ऐसा हम ऊपर से डालेंगे ना तो देखने में बहुत ही अच्छी लगेगी। तो धनिया हमने डाल लिया है और अब हम इसमें डालेंगे देसी घी, क्योंकि देसी घी के बिना तहरी खाने का मज़ा तो अधूरा है। तो अब हम इसमें डाल देंगे देसी घी। आपको जितना कम ज़्यादा घी खाना पसंद है उतना डाल लें और इसे अच्छे से मिला लें और गर्मा गर्म ये तहरी गप कर जाए। ये तहरी आयरन से भरपूर है और पालक के साथ इसका टेस्ट एकदम मज़ेदार है। तो आप इस तरीके से ये टेस्टी टेस्टी तहरी बना करके खा सकते हैं और इसे देख करके मुंह में पानी आया हो तो उसे नीचे गले के उतार सकते हैं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।